हमने चुनौती देनी शुरू हुई है तो शी जिनपिंग जी तो चुप बैठे हैं और उनके जितने मानस पुत्र हैं वो बोल रहे हैं सरकार से, उन्होंने सवाल पूछना शुरू कर दिया है सरकार से और भारत के सेना से और जवानों से।
उस पर उस वक्त प्रधानमंत्री कुछ नहीं कह रहे थे, खामोश थे, जबकि समूचा विपक्ष तब भी सवाल उठा रहा था। तो देखिए।
शुरू में आपने चलाया था कि खड़गे जी बोल रहे थे कि क्या हुआ तवांग में, गलवान पे, इस पे कोई बात नहीं हो रही है, बात होनी चाहिए। ठीक है, उन्नीस सौ बासठ में हुआ, उस पर आपने कितनी बार बोला कि बात होनी चाहिए? पीओके चला गया, उस पर कितनी बार आपने बोला कि बात होनी चाहिए? दीपक झा जी बोल रहे थे कि उस वक्त हम बड़े कमजोर थे, तो दीपक झा जी से पूछिए कि आज़ादी के टाइम पे बहत्तर करोड़ रुपए देने को पाकिस्तान को थे, इस पे बात होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, क्यों दिए? दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बोलता हूं, कभी भी जिनको देखिए, जब सर्जिकल स्ट्राइक हुई तब जी अपने देश के प्रधानमंत्री या अपने देश की सरकार से, अरे जाके कभी शी जिनपिंग से भी पूछिए ना, एक निंदा प्रस्ताव संसद में आप लोग पारित कर, पारित करिए कि चीन ऐसा क्यों कर रहा है। किसी भी विपक्ष के नेता ने ये नहीं बोला कि हम एक हैं, अपने सेना के साथ हैं, हम निंदा प्रस्ताव जो है पारित करते हैं। अरे ओवैसी जी बोल रहे हैं मोदी जी जवाब क्यों नहीं देते हैं? अरे ललकार के जवाब उनको दिया जाता है जो वीर होते हैं, जो कायर और चोर घुसते हैं उनको जवाब ऐसे ही दिया जाता है, डंडे से मार मार के खामोशी से उनका काम तमाम कर दिया जाता है। और हमने चुनौती देनी शुरू हुई है तो शी जिनपिंग जी तो चुप बैठे हैं और उनके जितने मानस पुत्र हैं वो बोल रहे हैं सरकार से, उन्होंने सवाल पूछना शुरू कर दिया है सरकार से और भारत के सेना से और जवानों से। शी जिनपिंग जिनपिंग के जितने मानस पुत्र हैं यहाँ पे,
ठीक है ठीक है सर, ठीक है, जवाब ले लेती हूँ मैं।
हिंदुस्तान का विपक्ष चाइना के प्रीमियर पे कैसे क्वेश्चन करेगा? इसलिए मैं हमेशा रिपीट करता हूँ, एक बड़े पत्रकार की बात सुनी थी।
अरे दूतावास में जाके कर लेते। देखिए मैं आपको बताता हूं, हमारे रक्षा विशेषज्ञ इन सब लोगों ने बोला कि गवर्नमेंट जी चाइना के खिलाफ बोलती नहीं। मुझे जरा बताइए, वन चाइना पॉलिसी को गवर्नमेंट ने कब एक्सेप्ट किया? ये अगस्त 2022 की रिपोर्ट है। चाइना ने आग्रह किया भारत सरकार से कि वो वन चाइना पॉलिसी को माने, भारत ने मना कर दिया। दूसरी चीज, उइगर नेता डोलकुम को वीजा मोदी जी ने आते ही दिया था और कैसा तहलका मचा था, चाइना की एकदम हालत खराब हो गई थी। तो सरकार कहां नहीं बोल रही है, हर तरीके से चाइना का विरोध विपक्ष नहीं कर रहा है, विपक्ष को बोलना चाहिए।
ओके सर, ठीक है, ठीक है, बहुत सारे चैनल्स होते हैं, बहुत सारे चैनल।